ये तो Time Machine है जिसमें बैठने से इंसान एक अलग ही दुनिया में जाता है। प्रकृति की विडंबना देखिए, एक इंसान दो नागिन लेके अंदर डायनासोर देखने जा रहा है। ये
भाई पता है क्या, ये कुआं बहुत गहरा है।
मैं कैसे मान लूं, तुम ननद भाभी कूद के दिखाओ।
चल भाग यहाँ से।
जब से ये दोनों मेरे जिंदगी में आए हैं मेरा तो आतंक ही खत्म हो गया यार। दोस्तों ये आज हमारा दूसरा दिन है Kolkata में और हम आके पहुंच गए हैं Science City में। अंदर एंटर होते ही हमारी बहन टिकट काउंटर की तरफ भाग के गई, जिसे देख हमारी आंखें नम हो गई, क्योंकि जिंदगी में पहली बार हमारी बहन हमारे लिए टिकट खरीदने वाली थी।
भाई जल्दी इधर आ,
पर अगले दो ही सेकंड में उसने अपना असली रूप दिखा दिया।
पचास रुपए का टिकट है, चल अपने हिस्से का पैसा निकाल।
भगवान करे ऐसी बहन दुनिया में सबको मिले, मैं अकेला ही क्यों भुगतूं यार। अंदर एंटर होते ही हमारी नजर एक बिल्डिंग के ऊपर पड़ी जहां पे दो टावर के बीच में एक ब्रिज बना हुआ है। हमें खबर मिली है दो बिल्डिंग में जितने भी आंटियां रहती हैं वो शाम ढलते ही इस ब्रिज में इकट्ठा होते हैं और चुगली करते हैं। इस बात में कितनी सच्चाई है वो हमें नहीं पता। थोड़ा ही अंदर आए थे कि एक मगरमच्छ शकल वाला डायनासोर हमें खाने के फिराक में था। हमने उसको चकमा देके आगे निकल आए। दोस्तों आप बिलीव नहीं करोगे, सिर्फ दो ही मिनट हुए थे टिकट खरीद के और हमारी बहन ने वो टिकट कहीं गिरा दिया।
अरे मैडम ये टिकट नहीं है, बिमल पान मसाला है।
ओ सॉरी सॉरी।
फिर हमने उस गार्ड को बहुत रिक्वेस्ट किया, इतना कि मैंने तो उनका पैर भी पकड़ लिया, तब जाके कहीं उन्होंने हमें अंदर जाने दिया। दोस्तों सच बताऊं, जब से ये दोनों मेरे जिंदगी में आए हैं मेरा तो आतंक ही खत्म हो गया यार। हर कोई कचड़ा कर रहा है मेरा। खैर छोड़िए, अब तो आदत सी हो गई है। प्रकृति की विडंबना देखिए, एक इंसान दो नागिन लेके अंदर डायनासोर देखने जा रहा है। इस बीच हमारी गाड़ी धीरे धीरे आगे बढ़ रही थी और हम अपनी बारी का इंतजार कर रहे थे। सडनली मेरा फटके तब हाथ में आ गया जब देखा कि एक गाड़ी ऑलरेडी हमारे पीछे आ रही है। अगर ये कहीं से धक्का देता है ना तो मैं राइट साइड से कूद जाऊंगा और इन दो लड़कियों को यहीं छोड़ दूंगा, पर ऐसा कुछ नहीं हुआ गाइस। फाइनली दरवाजा खुल जाता है और हम अंदर जाने लग जाते हैं। देखो देखो इन नागिनों के चेहरे पे खुशी देख रहे हो दोस्तों। अंदर घुसते ही हमारी नजर एक बड़े साइज के मेंढक के ऊपर गिरी। अरे वो मेंढक भाई मुंह बंद कर, मक्खी घुस जाएगा।
ओके भैया।
फिर हमने अपनी नजर जब राइट साइड को घुमाया तो देखा एक खूबसूरत सी भयंकर डायनासोर खड़ी थी। ओ मैडम क्या हुआ मैडम, अकेली हो क्या, चल रहे क्या मेरे साथ?
ये कौन बोला बे? ये मेरी बीवी है वो।
ओ गेंडे भाई, गेंडे, अबे ओ गेंडे, हिल क्यों नहीं रहा बे, सांप सूंघ गया क्या?
वो अब कभी नहीं हिलेगा। उसकी गर्लफ्रेंड ने उसको स्टेचू करके वो सामने से एक लौंडे के साथ भाग गई।
अरे इतना सन्नाटा क्यों है भाई? दूर दूर तक कोई नजर क्यों नहीं आ रहा?
अरे अंकल नीचे देखो नीचे, अबे बहरे नीचे देख। थोड़ा ही हम आगे गए थे कि देखा एक बंदा जिम में एक्सरसाइज कर रहा था। लगता है भाई कोई लड़की पटाने के चक्कर में है। फिर हमारी नजर एक गेंडा रूपी डायनासोर के ऊपर पड़ती है। अबे वो गेंडे, ये जो सींग है ये क्या स्टाइल मारने के लिए रखा है क्या?
तेरे को मारू क्या है?
पिछले जन्म में हमारी बीवी भी कुछ इसी की तरह ही दिखती होंगी, ठीक इसी की तरह ही लंबी जवान है हमारी बीवी की। मन तो करता है कभी कभी इसे खींच के निकाल लूं। क्या आपने siddydash को यूट्यूब में और फेसबुक में फॉलो किया है?
हाँ।
देखते देखते हमारा जो सफर था डायनासोर की दुनिया का वो खत्म होता है और हम वापस प्लेटफॉर्म में आके पहुंच जाते हैं। थोड़ा आगे आने के बाद देखा कि हमारी बहन और कुछ लोग एक कुएं के अंदर झांक रहे थे।
भाई पता है क्या, ये कुआं बहुत गहरा है,
मैं कैसे मान लूं, तुम ननद भाभी कूद के दिखाओ।
चल भाग यहाँ से।
वाह देख लो गाइस, हमारी बहन कैसे अतरंगी तरीके से साइकिल चला रही है। हमारी बहन को ऐसे साइकिल चलाता देख हमारी वाइफ ने सोचा क्यों ना वो भी हाथ आजमाए, जबकि मैंने उनको पहले से मना करके रखा था क्योंकि उनकी आदत है वो दो कदम चलती है चार बार गिरती है, पर हमारी बातें कोई सुने तब ना। भाई कभी जिंदगी में मछली को पीठ रगड़ते हुए देखा था क्या? फिर हमारी नजर इस चक्रव्यूह में पड़ी जिसे थोड़ी देर अगर आप देखते रहोगे तो आपका सर चकरा जाएगा। तो इसीलिए मैंने अपनी बीवी को वहां लाके खड़ा कर दिया और उनको बोला कि देखते रहो। क्यों भाई साहब हमारे वीडियो देखते हो कि नहीं? अब, अबे ये तो मुंह फेर गया अबे, इतनी बेइज्जती। फिर हमारी नजर दो बड़े बड़े मशीन में पड़ती है। अरे भाई वो हिल डुल रहे थे, जिसे देख मेरा दिमाग घूम गया। बाद में पता चला ये तो Time Machine है जिसमें बैठने से इंसान एक अलग ही दुनिया में जाता है और इसका टिकट सिर्फ चालीस रुपया था। तो मैंने बिना देरी किए टिकट ले लिया। ये लोग दावा करते हैं कि इस मशीन में जो भी बैठता है वो एक अलग ही दुनिया में पहुंच जाता है। इस बहाने मैं उस दुनिया में अपनी बीवी और अपनी बहन को छोड़ आऊंगा। गेट खुलते ही हम धड़ल्ले से अंदर घुस जाते हैं। अबे पर ये क्या, शायद किसी ने पात पात के छेद बना दिया इधर। दोस्तों मैं दूसरी दुनिया में जाने के लिए बहुत एक्साइटेड हूँ यार, जहाँ पे मैं अपनी बहन और बीवी को छोड़ आऊंगा। प्लीज मेरे लिए प्रे करना गाइस। यस फाइनली हमारा मशीन चालू हो जाता है गाइस। अचानक से कहीं से एक रिक्शा वाला आ जाता है और हमें खींच खींच के अपने साथ ले चलता है। फिर वो रिक्शा वाला कहीं से आग निकाल के अपने पिछवाड़े में लगा देता है। उसके बाद तो दोस्तों रॉकेट के माफिक घूमता है ये रिक्शा, जिसे देख हम हिलते। ओ my God, finally ये तूफानी सफर खत्म होता है गाइस। देखो ये रिक्शा का पहिया भी निकल आया, पर अफसोस अभी भी मुझे मेरी बहन और बीवी से छुटकारा नहीं मिला। गाइस ये कैसी टेक्नोलॉजी है यार, ये ट्रांसपेरेंट स्क्रीन मैंने आज तक तो नहीं देखा था यार। आपने कभी देखा है? कमेंट करके जरूर बताना। फिर हमारा नजर पड़ता है हेड ऑन प्लेटर में, जहां पे पहले हमारी बहन घुस जाती है। देखो हमारी बहन कैसे आधी दिख रही है, इसका मतलब आधी मुसीबत। बहन को अंदर घुसते देख फिर हमारी बीवी वहां घुस जाती है और बीवी को घुसते ही हम वहां घुस जाते हैं। हालांकि हम वहां वो फलों को खाने के लिए गए थे दोस्तों, पर वो तो नकली था। अरे मैडम दोनों को तकलीफ हो रही है, चलो मेरी बीवी निकल गई तो मैं भी निकल जाता हूँ। गाइस ये देखो कितने सारे सीधी दास। दोस्तों अगला मौका मुझे मिलता है मिरर मैच के अंदर अपनी बहन और बीवी से छुटकारा पाने का। ये मेरा आखिरी मौका है, क्योंकि दोस्तों ये एक ऐसा भूल भुलैया है जहाँ पे आप किसी को भी लेके आओ, कुछ ही सेकेंड के अंदर वो आपसे जुदा हो जाता है। अरे तुम दोनों अभी तक यहीं हो क्या? अरे जाओ ना अंदर अंदर अंदर, बहुत गहरा है, जाओ कुछ नहीं होगा, जाओ मैं यहीं हूँ, जाओ। अबे तुम लोग फिर आ गए इधर यार, मेरे पास ही क्यों आ रहे हो यार, जाओ निकलो यार। गाइस बहुत अच्छा मौका है इन दोनों से छुटकारा पाने का।
पर मुसीबत अभी ये है कि मुझे खुद यहाँ से निकलने का रास्ता नहीं दिख रहा। थोड़ा बाहर आया तो देखा हमारी बीबी और कुछ लोग पागलों की जैसा हरकतें कर रहे थे। मैं देख के हैरान हो गया कि ये क्या चल रहा है। फिर जब हमारी नजर स्क्रीन के ऊपर पड़ी तब पता चला कि भाई टेक्नोलॉजी ने लोगों को आजकल पुतला बना के रखा है, जिसका क्लियर एग्जाम्पल यहाँ देख सकते हो। ये सारे लोग पता नहीं स्क्रीन पे क्या पागलों के जैसा हरकतें कर रहे हैं। ऐसा लग रहा है जैसे भीख मांग रहे हो, दे माँ दे माँ दे दे माँ दे दे चवन्नी दे दे माँ। सो गाइज, मैंने सोचा था कि Science City में आऊंगा तो मेरी बहन और बीवी से मुझे छुटकारा मिल जाएगा, लेकिन ये मेरा मिशन फेल हो गया। सो गाइज, मैं अगले वीडियो में ट्राई करूंगा कैसे इन दोनों से छुटकारा पाऊं। तब तक आप इस वीडियो को शेयर करके, लाइक करके, कमेंट कर दीजिए और अगले वीडियो का इंतजार करिए। दोस्तों सच बताऊं, जब से ये दोनों मेरे जिंदगी में आए हैं मेरा तो आतंक ही खत्म हो गया यार। हर कोई कचड़ा कर रहा है मेरा, हर कोई इज्जत ले रहा है मेरा।